कम समय में बन जाने वाला टेस्टी और हेल्दी नाश्ता है ये हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो सीमा स्मार्ट किचन आज हम एक ऐसी चीज बराएंगे जिसे आप सुबह के नाश्ते में शाम की चाय के साथ या तो बच्चों के टिफिन में भी दे सकते हैं चलिए बनाते हैं मूंग डाल का स्टफ चीला ये है स्टफट मूंग डाल चीला के इंग्रीडियंट ये सभी इंग्रीडियंट आपको आसानी से घर में मिल जाएंगे मूंग और चावल को अलग-अलग या फिर एक साथ पास से 6 घंटे या फिर ओवरनाइट भिगा लेना है अगर स्प्राउटेड मूंग है तो और भी अच्छी बात है फिर इन दोनों को मिक्स कर लीजे इसमें थोड़ा सा मिन्स 2-3 चमच पानी डाल दीजे और ग्राइन कर लीजे देखिए इस तरह का ग्राइन होना चाहिए मूंग और चावल के बैटर को एक बाउल में निकाल लीजे एक दूसरा बाउल लीजे उसमें चीज को छोटे-छोटे टुकडो में या फिर ग्रेट करके डाल लीजे अब एक कच्छा आलू लीजे इसे छील लीजे और इसे भी चीज में ही ग्रेट कर लीजे एक गाजर इसे भी छील लीजे और ग्रेट कर लीजे आप चाहे तो और भी कोई दूसरी वेजिटेबल ले सकते हैं आपकी मनपसंद वेजिटेबल इसमें डालिए या फिर आपके बच्चों को जो पसंद है वो डालिए अगर आप हरी मिच खाते हैं तो उसके भी छोटे पीसेज करके इसमें डाल दीजिए काली मिच पाउडर, नमक नमक थोड़ा कम ही डालें क्योंकि और चीज में भी नमक है और हम इसमें डालेंगे एक चमच टोमेटो सॉस अब इसे मिक्स कर लेंगे और अगर आपको मिक्स, हर्प और चीली फ्लेक्स पसंद हैं तो वो भी इसमें डाल लीजिए और मिक्स कर लीजिए चिली फ्लेक्स के बदले आप लाल बिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं मूंग चावल वाले बैटर में थोड़ा सा नमक और एक चमच टोमेटो सॉस डाल दीजे और अच्छे से मिक्स कर लीजे गैस पे एक तवे को चड़ा दीजे उसमें लगा दीजे थोड़ा सा तेल और मूंग चावल का बैटर डाल दीजे छोटा या बड़ा आप अपने पसंद के अनुसार डाल सकते हैं मैं यहाँ पे थोड़े छोटे छोटे बना रही हूँ अब इसमें डाल दीजे स्टफिंग, स्टफिंग कम्या जादा आप इसको भी अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं स्टफिंग को सब तरफ फैला लीजे स्टफिंग के उपर फिर से थोड़ा सा बैटर डाल दीजे मिस्टफिंग को पूरा कवर कर देना है इस तरह से और अगर आप लोहे के तवे पे बना रहे हैं तो इसके उपर फिर से तेल लगा दीजे और फिर पलट ये और अगर नॉन स्टिक है तो तेल लगाने की जरुरत नहीं है पलट पलट कर दोनों तरफ से थोड़ा सा क्रिस्पी होने तक इसे सेक लेना है लीजे तयार है स्टर्फट मुंग दाल चिला ये बहुत ही टेस्टी लगता है आप इसे बच्चों के टिफिन में भी दे सकते हैं और सुबह के नाश्ते में भी सर्व कर सकते हैं ये टेस्टी होने के साथ साथ बहुत हिल्दी भी है इसे आप किसी चटनी के साथ या फिर टोमाटो सॉस के भी साथ सर्व कर सकते हैं पर अगर कोई चटनी नहीं है हमने इसमें अल्रेडी टोमाटो सॉस डाला है तो आप इसे इस तरह से भी सर्व करेंगे तो ये टेस्टी ही लगेगा इसका टेस्ट थोड़ा सा टैंगी आएगा क्यूंकि हमने इसमें डाला है टोमेटो सॉस आप इसे जरूर बनाए और अपने एक्सपीरेंट शेयर कीजिए लाइक और कमेंट करना ना भूले अगर आपके फ्रेंड्स और फैमली मेंबर इस तरह का कुछ चटपटा नया खाना पसंद करते हैं तो उनके साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए और अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है न्यू अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं एक न्यू रेसीबी के साथ थैंक्स पर वाचिंग बाग सकते हैं नहीं तक सर्थ मिलते हैं gradộ 지금 फस्क्राइबेटेखंगेट नहीं सु कीजिए हैं बाबाबाब ढले संद करते हैं